Hello everyone, welcome back to Khushi's Cafe. Hope you all are doing well. और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैं काम कर रही हूँ और मैं कहाँ पर हूँ मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो मैं ऑफिस में हूँ इस समय, मैं स्कूल में, और ये कुछ असेसमेंट थे जो मैंने बच्चों के लिए थे और उन्हीं को मैं चेक कर रही हूँ और रैंकिंग्स डिवाइड कर रही हूँ कि किस तरीके से मैं इन असेसमेंट को और बच्चों को रैंकिंग्स दूँगी। और सारा ही काम मैं अपना अपनी स्टडीज़ के अनुसार ही कर रही हूँ, जैसे कि मास्टर्स में साइकोलॉजी में रिसर्च मेथड हमारा सब्जेक्ट है, उसी के अकॉर्डिंग ही मैं सारी अपनी रिसर्च जितनी भी कर रही हूँ और बच्चों के ऊपर जो भी काम कर रही हूँ उसी के अकॉर्डिंग कर रही हूँ। और उसी को और बेहतर से बेहतर कैसे बना सकते हैं, बच्चों को इससे हम इम्प्रूवमेंट कैसे दिला सकते हैं, उसी आ, समझ के साथ में मैं काम कर रही हूँ। और आप लोगों को मैंने बताया था कि जैसे ही मुझे समय मिलता है तो स्कूल में मैं अपनी स्टडीज़ करती हूँ। तो क्योंकि मैं फ़िलहाल सेकंड ईयर में आ गई हूँ तो अब सेकंड ईयर के सब्जेक्ट भी पढ़ने स्टार्ट कर दिए हैं और मेरे पास समय बहुत बहुत कम बचा है और काम बहुत ज़्यादा है। और जब हम घर से बाहर निकलते हैं तभी हमें पता चलता है कि हमें किस तरीके से काम करना है, काम की अप्रोच क्या होनी चाहिए और काम कितना ज़्यादा है और उस काम के पैरेलली हमें अपनी नॉलेज को बढ़ाना कितना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बिना ज्ञान के हम कोई भी काम नहीं कर सकते हैं और कहीं पर भी आपका ज्ञान अगर चूक गया तो उस काम में गड़बड़ी हो सकती है। और अब मैं ये चीज़ नहीं बियर कर सकती, नहीं इस चीज़ को झेलना चाहती कि मेरी वजह से मेरे काम में कहीं अड़चन आ जाए। तो अपनी तरफ से जितनी कोशिश हो सके मैं बहुत अच्छे से अपनी पढ़ाई भी कर रही हूँ और जो भी काम है उसको भी मैं डिलीवर करने की कोशिश कर रही हूँ। और लेकिन फिर भी अभी ये कहूँगी कि अभी मुझे एक साल और लगेगा अपने पूरे ही सब्जेक्ट्स को कंप्लीट करके बहुत अच्छे से और सुंदर तरीके से सारी ही चीज़ों को प्रोजेक्ट करने में, तो उतना समय मुझे अभी और लगेगा। लेकिन खुशी इस बात की है कि मैंने काम शुरू ज़रूर कर दिया है और बहुत मेहनत और लगन के साथ में मैं अपना सारा काम कर रही हूँ। और आप लोगों को भी मैं यही सलाह दूँगी, Khushi's Cafe के मेंबर्स हैं आप सभी लोग, कि बिल्कुल भी डरिए नहीं। और मेरे पास में मैसेजेस आते रहते हैं कि उन्हें पढ़ाई में दिक्कत हो रही है, पढ़ाई कहीं रुक जा रही है, तो मैं बस इतना ही बोलूँगी कि आपका ज़्यादा से ज़्यादा फोकस अपनी पढ़ाई पर होना चाहिए, अपने ज्ञान पर होना चाहिए कि आप अपना ज्ञान बढ़ाएं, वहीं से आपको हर तरीके के सॉल्यूशंस मिलेंगे। आप इस बात का यकीन रखिए, जो भी आप पढ़ रही हैं, जो भी आप ज्ञान प्राप्त कर रही हैं, वही आपकी मदद करेगा आपके जीवन में। आपको अपना सहारा खुद बनना है।
किसी के ऊपर भी आपको डिपेंडेंट नहीं रहना है। और उसके लिए स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशंस यही हैं कि आप अपने मन को थोड़ा सा शांत रखें और एक एक कदम करके अपने मंजिल की तरफ़ बढ़ने की कोशिश करें। बहुत ज़्यादा छलांग लगाने की कोशिश ना करें, क्योंकि बहुत बड़ी छलांग लगाने के चक्कर में हमारे हाथ में कई बार कुछ भी नहीं आता है और हम घायल भी हो जाते हैं। तो ये छोटी सी टिप मैं आप लोगों को देना चाहती थी आज के, बहुत बड़ी छलांग लगाने की कोशिश ना करें, थोड़ा सा धैर्य बांधें और बस चलते रहें और जो ज्ञान है उसको अपने बढ़ाते रहें। अपने आप को अंदरूनी तौर पर और बाहरी तौर पर दोनों तरीके से धीरे धीरे करके मज़बूत करने की कोशिश करते रहें। यही चीज़ है जो आपके, मेरे, हम सबके काम आएगी। और आशा करती हूँ कि आप सभी लोग आगे बढ़ रहे होंगे और बेफिजूल की बातों में अपना समय नष्ट ना करें, इतना मैं कहूँगी, क्योंकि जब हम आगे बढ़ रहे होते हैं तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारा समय खा जाना चाहती हैं और हम अपनी ऊर्जा को वहाँ पर लगा देते हैं और अपना समय नष्ट कर देते हैं। तो बस इस छोटी सी चीज़ से बचें और अपनी ऊर्जा को अपने आप को आगे बढ़ाने में, अपने ज्ञान को आगे बढ़ाने में और अपनी शांति को पाने में लगाएँ। धन्यवाद।